नमस्कार, मैं गोपाल और आप देख रहे हैं Gopal Pandit Ji. आज हम चर्चा कर रहे हैं अक्षय तृतीया पूजन विधि पर। आज आपको बताएंगे अक्षय तृतीया कब होती है, इस दिन किसका पूजन करना चाहिए, इसकी क्या विशेषता है, इन सब पर अच्छे से विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले यदि आप Gopal Pandit Ji यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिनको आवश्यकता है उनके पास शेयर करें। देखिए, अक्षय तृतीया जिसे अखर तिजिया, परशुराम जयंती, अक्षय तृतीया इत्यादि और भी कई नामों से जानते हैं, जो कि प्रत्येक वर्ष वैशाख शुक्ल पक्ष तृतीया के दिन मनाई जाती है। तो आज आपको बताएंगे इस दिन किसका पूजन करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। आज के दिन भगवान बद्री नारायण जी का कपाट यानी कि दरवाजा खुला करता है। तो आज हम बद्री नारायण जाकर के उनका दर्शन करें, यहाँ से इनका स्मरण करें, या फिर जहाँ पर आप हैं वहीं पर बद्री नारायण जी की एक फोटो ले लीजिए या मूर्ति ले लीजिए और बढ़िया एक आसन में एक चौकी में रख करके कपड़ा बिछा करके और यथाशक्ति जितना हो सके आपसे उतना पूजा करिए, भाव से पूजा करिए, भगवान का स्मरण करते रहिए। हल्दी चंदन कुमकुम इत्यादि लगा दीजिए, अक्षत पुष्प माला इत्यादि चढ़ा दीजिए, धूप दीप नैवेद्य इत्यादि चढ़ा करके और बढ़िया स्तुति करिए। गृहस्थ व्यक्ति को इतना ही पूजन करना चाहिए, बहुत ज़्यादा मंत्र इत्यादि के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, बढ़िया भाव से पूजा करना चाहिए। ठीक, केवल बद्री नारायण जी का पूजन करना चाहिए। इस दिन जो है दान का विशेष महत्व है। अक्षय तृतीया, इसका नाम से ही आप समझ सकते हैं, अक्षय, अक्षय मतलब होता है जो क्षय न हो, अर्थात खत्म न हो, ठीक, अक्षय हो। तो अक्षय तृतीया जो है यह त्रेता युग की प्रारंभिक तिथि थी, अर्थात त्रेता युग जिस दिन प्रारंभ हुआ था, जिस दिन शुरू हुआ था, उस दिन की यह पहली तिथि है। ठीक, इसकी बहुत ही विशेष विशेषता बताई गई शास्त्रों में। आज के दिन जो कोई भी जो कुछ भी दान करता है उसका बहुत विशेष महत्व है, विशेष फल मिलता है, इसलिए बढ़ चढ़ करके हमको दान देना चाहिए। बात करें किसको दान किसको दान करें, <clears throat> तो हम गरीबों को दान कर सकते हैं, जरूरतमंद को जो जरूरी चीज मिल जाए वही दान होता है। ठीक, आप संकल्प पूर्वक दान करिए, घर में पंडित जी को बुला करके या पंडित जी के घर जा करके या मंदिर जा करके या दान वाले किसी स्थान पर जा करके, तीर्थ इत्यादि जा करके वहाँ पंडित जी से संकल्प पूर्वक दान करिए। आप लोग पूछेंगे कि किस वस्तु का दान करें, तो आज के दिन जो विशेष रूप से दान करने योग्य है, घड़ा, जल या जल संबंधित वस्तुएं, जैसे जल संबंधित क्या, खीरा, ककड़ी इत्यादि फल, जो तरबूजा इत्यादि फल होते हैं, पानी वाले फल, इनको दान करिए। जूता चप्पल इत्यादि दान करने का आज विशेष महत्व है।
गुड़ दान करने का आज विशेष महत्व है, स्वर्ण दान करने का, अन्न दान करने का, वस्त्र दान करने का, इन सब का आज बहुत विशेष महत्व है। ठीक, ये जो है दान की सामग्रियां, इनको संकल्प पूर्वक आप दान कर दीजिए। यदि आप ऐसे हैं जो आप दान लेना चाहते हैं, यानी आप पंडित जी हैं, कर्मकांड करवाते हैं, आप दान लेना चाहते हैं, आपको संकल्प बोलने में समस्या हो रही है, तो आप बस बने रहिए वीडियो के साथ। आगे आपको संकल्प सिखाया जाए किस प्रकार से आप शॉर्टकट में संकल्प बोल सकते हैं। बहुत विस्तृत नहीं रहेगा, सामान्य सा संकल्प यदि आप आराम से बोलेंगे तब भी एक मिनट में बोल लेंगे। ठीक,
हम लोग जो है संकल्प ध्यानपूर्वक सीखते हैं। सबसे पहले हम संकल्प बोलते हैं, ओम श्री हरि विष्णोर् विष्णोर् विष्णु ओम नमः अद्य ब्रह्मद्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे जम्बूद्वीपे भरतखंडे भारतवर्षे आर्यावर्तांतर्गते ब्रह्मवर्तैकदेशे भारतवर्षे भारतदेशे पुण्यप्रदेशे। अब यहाँ पर पुण्य के आगे जो है अमुक लगा है, अमुक की जगह आप जिस प्रदेश से हैं उसका नाम जोड़ें। जैसे मैं उत्तर प्रदेश है, फिर जनपद जहाँ यहाँ पर बिंदी रखी है, यहाँ पर जिस जिला के अंतर्गत है उसका नाम जोड़ें। प्रयाग जनपदे, फिर आगे जिस क्षेत्र में है प्रयाग क्षेत्रे या फिर संगम क्षेत्रे, ठीक है। तो इस प्रकार आप जिस क्षेत्र में वहाँ का नाम बोलें। मेरा जो नगर पड़ता है, मतलब गांव से बड़ा स्थान, वहाँ पर नगर बोलते हैं, ठीक है। तो शंकरगढ़ नगरे, फिर गांव की बात करें तो मेरा गांव भी शंकरगढ़ है, तो शंकरगढ़ ग्रामे। इसके आगे फिर हम पंचांग से संवत्सर इत्यादि, ऋतु मास इत्यादि जोड़ते हैं। तो इस समय कुछ लोग पिंगल नाम संवत्सर, मैं जैसे जो, जो पंचांग उपयोग करता हूँ उसमें पिंगल संवत्सर दिया है, तो हम बोलेंगे पिंगल नाम ध्येय संवत्सरे, ठीक है। इसके बाद उत्तर अयने, आप ऐसे बोल सकते हैं, उत्तरायने रवौ वसंत ऋतौ महामांगल्य प्रथमासोत्तमे मासे वैशाख मासे शुभे शुक्ले पक्षे आद्या तृतीयायां महाशुभ पुण्यतिथौ। इसके बाद क्योंकि हम अक्षय तृतीया को संकल्प कर रहे हैं तो उस दिन तृतीया तिथि रहती है, ठीक। जो दिन हो उस दिन कौन सा दिन है, शुक्रवार वासरे शुक्रवासरान्वितायाम, कोई भी बोल सकते हैं, ठीक। मृगशिरा नामधेय नक्षत्रे, फिर जो राशि में जो ग्रह बैठा हो उसका अगर आपको पता है, जानकारी है, उसका नाम उच्चारण करिए, नहीं पता है तो अमुक अमुक राशि स्थितेषु गृहेषु एवं ग्रह गुणगण विशेषण विशिष्टायाम, यहाँ तक, ठीक। शुभ पुण्य समय, जो समय है जिस समय आप दान ले रहे हैं दे रहे हैं, मान लीजिए हम दान ले रहे हैं दोपहर में, तो बोलेंगे शुभ पुण्य समय मध्यान्ह काल समय, फिर जो दान दे रहा है उसका नाम और गोत्र, मान लीजिए उसका नाम अखिलेश है, ठीक है, तो गोत्र कश्यप मान लेते हैं, तो कश्यप गोत्र अखिलेश नाम नः यजमानस्या श्रुति और साथ में उसके पत्नी बच्चे इत्यादि को भी जोड़ सकते हैं। सपत जजमान से बुलवाइए, सपत्नी को हम सपरिवारस्य सपुत्रस्य पुत्री सहित, ठीक है, मातृपितृ सहित श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्ति कामः आयु आरोग्य ऐश्वर्य धन धान्य अभिवृद्ध्यर्थम। इसके बाद देखिए यहाँ पर और भी चीज़ें आप जोड़ सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप क्या जोड़ सकते हैं, यहाँ आप जोड़ सकते हैं जैसे कि जो भी भौतिक चीज़ों की प्राप्ति करना हो, जैसे हमने यहाँ पर बहुत थोड़ी चीज़ें जोड़ी हैं। क्या क्या जोड़ा है, जैसे हमने जोड़ा है श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्ति काम है ऐश्वर्य धन धान्य आदि अभिवृद्ध्यर्थम। इसके साथ साथ आप जोड़ सकते हैं व्यापार वृद्ध्यर्थम, कृषि क्षेत्र वृद्ध्यर्थम, राजनीति बाधा निवारणार्थम, उन्नति प्राप्त्यर्थम, है ना, कुछ भी जोड़ सकते हैं। नहीं जोड़ना है साधारण सा श्री परमेश्वर प्रीत्यर्थम, ठीक है। विशेषतः, विशेषतः में मैंने लिख दिया है, मान लीजिए कोई अगर आपको विशेष कामना हो जिसके कारण आप दान कर रहे हैं तो उसको यहाँ पर जोड़ दीजिए, ठीक है। विशेषतः यहाँ पर क्या हो सकता है, मान लीजिए कोई बीमार है तो आरोग्यता के लिए, ठीक, तो शीघ्राति शीघ्र आरोग्यता प्राप्ति हेत्वर्थम, या फिर कुछ नहीं है तो सीधे बोलिए भगवान लक्ष्मी नारायण चरण कृपा प्रसाद प्राप्ति कामः आद्या यथाशक्ति। अब इसमें से जो जो सामग्री दान करने वाला दान कर रहा है केवल उसी का नाम लेंगे, ठीक है। हमने कई चीज़ें लिख दिया है, अगला व्यक्ति जो दान कर रहा है उसका नाम लेंगे, ठीक। जैसे सत्तू, जलघट पात्र, उपान हमारे जूता होता है, जूता चप्पल इत्यादि, ठीक है। अन्न, मिष्ठान्न, स्वर्ण, वस्त्र आदि, ठीक है। इसमें से जो हो, मान लीजिए अगला व्यक्ति केवल पैसा और अन्न दान कर रहा है तो आप कैसे बोलेंगे, शासकी मुद्रा अन्न आदि सामग्री दानम अमुक गोत्र अमुक नामने, जो उसका नाम और गोत्र उसको बोले, किसका, जो दान ले रहा है, यानी कि आचार ब्राह्मण जो भी दान ले रहे हैं अपना, अगर आप स्वयं से ले रहे हैं तो अपना आप नाम गोत्र उच्चारण करिए, ठीक है। मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ तो ऐसे बोलूँगा, वत्स गोत्राया या फिर वत्स गोत्रोत्पन्नः गोपाल नामनहम, अपना नाम स्वयं से उच्चारण कर रहा हूँ इसलिए नाम ना हम, ठीक। नाम ना हम ब्राह्मणाय, अगले व्यक्ति से बुलवाएंगे, ब्राह्मणाय तुभ्यमहं संप्रदे या फिर त्वामहं संप्रदे संप्रदे, या फिर अगला व्यक्ति बोलेगा त्वामहं वृणे, मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक। दान लेकर के अगला व्यक्ति जो ले रहा है वो बोलेगा ओम स्वस्ति, स्वस्ति माने आपका कल्याण हो, ठीक। इस प्रकार से आप दान का संकल्प छोटा सा बोलिए।
तो अब आप बताइए कि यह वीडियो आप लोगों के लिए कैसा रहा, क्या इससे कुछ सेवा हेल्प मदद इत्यादि हो पाई है? यदि हो पाई हो तो Gopal Pandit Ji यूट्यूब चैनल को सहयोग करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, जिनको आवश्यकता है उनके पास शेयर करें। फिर मिलता हूँ किसी नई और अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम, जय सिया राम और जय सिया राम।